आपका क्या नाम है?
इनसे पूछिए।
नहीं नहीं, बोलिए बोलिए।
क्या नाम है आपका?
दिनेश दास।
क्या करते हैं आप?
हम राजमिस्त्री हैं।
अच्छा, आपके अनुसार क्या है आपके गांव में माहौल?
बस जो मुखिया जी बात कहे हैं वही सब हकीकत है।
नहीं, मुखिया जी तो कहें, उन्होंने कह दिया, आप अपना बताइए।
जी हमरा तो बस जानबे कर, हम तो राजमिस्त्री बोल दिए।
आप किसको वोट देंगे?
अब यहाँ जो राय विचार होगा उनको दिया जाएगा। मन, वो कल आ, आ रहे हैं मंत्री जी, अगर उतना काम यहाँ कर पाएंगे तो उन्हीं को सारा गांव दिया जाएगा वोट।
हम्म, हम्म। वो कहेंगे कि हम नहीं करेंगे तो भाजपा को दे देंगे।
और क्या करेंगे, जो काम नहीं करेंगे तो फिर उनको कैसे वोट दिया जाएगा?
नहीं तो वो कहेंगे कि काम नहीं कर पाएंगे तो फिर क्या भाजपा को आप वोट दे देंगे? तो भाज, भाजपा कह रही है कि भाजपा जो है करेगी, उसको देंगे।
फिर उसका विचार होगा ना, जो हमारे मुख्य आदमी मुखिया जी बैठे हुए हैं तो फिर राय विचार करेंगे कि हाँ भाई अब गांव वाला को किसको बनाना चाहिए तो वो होगा।
अच्छा, हम्म। चलिए धन्यवाद। आपका क्या नाम है?
लालतेश्वर सहनी।
अच्छा, आप क्या करते हैं?
हम बाहर में मजदूरी करते हैं जी।
क्या आपके अनुसार क्या माहौल है आपके गांव में और आपके क्षेत्र में, आसपास आप घूम रहे होंगे पूरी बौचहां विधानसभा में, क्या लगता है कि जमालाबाद के अल- जो स्थिति जमालाबाद में वो बाहर भी है या जो स्थिति आपके गांव में है वो बाहर भी है?
देखिए भैया, हमने पैंतीस प्रखंड है बौचहां विधानसभा में, पैंतीस पंचायत, तो हमने मुआवजा लगाया है तो ज़्यादा करके हमारे डॉक्टर गीता कुमारी के ही राय चल रहा है। और रही बात सभी जाति समीकरण की, तो जातीयता पर कोई वोट नहीं मिलता है, काबिलता पर वोट मिलता है। तो माननीय मुकेश सहनी जी के साथ जो अत्याचार हुआ है, तो सब जगह जनता, जितने हमारे बौचहां विधानसभा के जनता है, सब इस चीज़ को देख रही है कि कितना उनको साथ अत्याचार हुआ है।
अच्छा, अम, आ, ब- ये आपकी डॉक्टर गीता कुमारी जो VIP party से प्रत्याशी हैं, उनको सहनी के अलावा और किस किस लोगों का वोट मिल रहा है?
देखिए, डॉक्टर गीता कुमारी के सहनी के अलावा बारह बरन जात से वोट आ रही है। कहे जाए तो उसमें मुसलमान भाई भी है, यादव भी है, पासवान जी भी हैं और दास भी हैं, ततमा भी हैं, नुनिया जिसको बोलते हैं, माझी बोलते हैं, सहनी है, कुशवाहा है, यानी बरह बरन जात से उनको राजपूत भुइयार भाई से, भुइयार तो हमारे पंचायत में ही नहीं, और जहाँ है तो शायद जो हमारे पूर्व मंत्री जी रमई राम जी के हैं नेतृत्व में, जो जितना काम किए हैं पैंतालीस साल में, पैंतालीस टर्म रह चुके हैं उसने, विधायक भारी है।
वो भारी है मतलब।
तो इस नियंत्रित में हमारे समाज में सभी जगह अच्छे हमको दिख रहे हैं। कारण कि पहला टर्म तो एक बारी इलेक्शन ही तीसरा चौथा राउंड हो रहा है हमारे रमाई डैम के नियंत्रण के बाद में, इसे एक बार हुआ नौ महीने के, तो उस समय भी मुसाफिर जी जीते हुए थे, जिसको अभी देहांत हो गए, ठीक। उसके बाद निर्दलीय में आई बेबी कुमारी जी, तो निर्दलीय से जीती, बीजेपी में हो गए सपोर्ट।
अच्छा, मंत्री जी ये कह रहे हैं कि इस वक्त जो है अति पिछड़े समाज के जो लोग हैं उनके बौचहां उपचुनाव में मान सम्मान की ये लड़ाई है इस बार, इस पे क्या कहेंगे, क्या ये बात सच है?
जी, ये चुनाव नहीं है, चुनौती है। ये अति पिछड़ों की चुनौती है। जो हमारे जितने भी अति पिछड़े लोग देख रहे हैं, हम सभी बारह जात से गुजारिश करते हैं हाथ जोड़ के और पैर पकड़ के कि भैया अति पिछड़ों की लड़ाई है, जो आज क्रांतिकारी जो आया है अभी तो सन ऑफ मलाह मुकेश सहनी जी आए हैं। अगर क्रांतिकारी नहीं होते तो जिसको पास चार सीट थे, बीजेपी के नेतृत्व में चार सीट थे, वो चार सीट छोड़ के यहाँ आपको चरण में चाहे आपको पंचायत में घूमते नहीं, अगर सत्ता के लोभी होते तो आज उन्हें यूपी में चुनाव लड़ते, यूपी में नहीं चुनाव लड़ते और नहीं ये सीट से बर्खास्त होते। क्योंकि अब हम आपसे ये पूछना चाहते हैं भैया कि आपको घर में हम रहें, आपको सत्ता में रहे, आपका राज संसद में हर चीज़ में रहे, तो मैं अगर भूख लगेगा तो खाना तो आपसे मांगेंगे। अब बताइए, आपको राज में रहते हुए भी और मेरा समस्या के लिए आपने मुझे पार्टी में शामिल किए और समस्या मेरा दूर नहीं हुआ, तो फिर आपको रहने में फ़ायदा भी तो नहीं है। जिस क्रांतिकारी के लिए मैं लड़ रहे, अति पिछड़ों के लिए हमने आरक्षण मांगे, तो जो हमको आरक्षण नहीं मिला है, जब ये अढ़ाई साल खत्म हो गया, 2013 से मुकेश सहनी सौरभ मलाह लड़ रहे हैं, तो मान गए कि उस समय से उनको आरक्षण नहीं मिला है, दे देंगे दे देंगे दे देंगे, और देते देते अभी आधा एक विधायक भी हमारे जो हमारे पूर्वी मुसाफिर पासवान जी थे वो निर्धन हो गए। दूसरा नंबर में अभी उनका लड़का सपुत्र अमर पासवान भी आए हैं और उनको VIP party से सीट मिलने वाला था, बलगला के किसी के चापसी पोल्ट्री प्लस में आके चले गए हैं राजद में। ठीक है, उनको भी हम बुरा भला नहीं कहेंगे, क्योंकि जहां उनको आत्मीय माना वो चले गए कि उसने देखा कि भाई इनको तो तीन विधायक चले गए तो हम अकेला रह के करेंगे क्या। बाकी सोच इंसान को गलत होता है, कभी सोचना नहीं चाहिए। क्या नाम है कि भैया कि जो इंसान दुख में साथ देता है वही इंसान को सुख में भी समर्थन करना
अच्छा, एक बात ये बताइए कि मंत्री जी जब Uttar Pradesh में VIP पार्टी को लॉन्च किए और वहाँ चुनाव लड़ा गया, उसके बाद फिर इनका तीन विधायक भाजपा में चला गया, फिर इनको बर्खास्त कर दिया गया मंत्री पद से, तो उसके बाद लोगों ने सवाल किया कि आप यूपी में चुनाव लड़े इसलिए ऐसा हुआ है, तो इन्होंने कहा कि यूपी में चुनाव हम लोग इसलिए लड़े हैं क्योंकि अति पिछड़ों की जो समस्याएं Bihar में हैं वही समस्याएं यूपी में भी हैं, तो हमने इसलिए चुनाव लड़ा। इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए भैया, हमारे जब तक समस्या के संविधान नहीं होगा, जब तक हम लड़ाई लड़ते रहेंगे, या यूपी हो बंगाल हो, हम कहना चाहते हैं कि बंगाल में आरक्षण मिल रहा है, हर जगह मिल रहा है। अगर यूपी में अगर जीते भी हैं, अगर यूपी में जीते भी हैं तो डॉक्टर संजय Nishad के साथ में अपील करके जीते मिलाए, मिलाने की कोशिश की है कि यही तो हुआ कि घर फोड़ो राज करो। जी आज हमारे जो डॉक्टर संजय Nishad यूपी से हैं तो उनका भी नेतृत्व में हमारे Nishad को ही फोड़ के उसने राज किए हैं, जो हमारे निषादों के फोड़ के ही राज किए हैं, निषादों के फोड़ के ही राज किए हैं कि भाई के लड़ाओ और राज करो। कारण कि हमारे यूपी में डॉक्टर Nishad को अगर नहीं बीजेपी वाले मिलाते तो क्या यूपी में इतना सीट ला पाते? नहीं ला पाते, क्योंकि यहाँ तो भाई विरोधी के पाठ करवा दिए और भाइयों के भाई में लड़ाए और उसके बाद आपने इतना सीट दखल किए।